हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों आज 6 जनवरी 2022 Current Affairs के टॉप 10 क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। इसकी पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। रेगुलर पीडीएफ आपको वहीं मिलती रहती हैं। और दोस्तों साथ ही अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, सबको पता लगना चाहिए कि हर सुबह सात बजे आप Current Affairs के top ten questions Denil Classes YouTube channel पर देख सकते हैं। तो अपने फ्रेंड्स में सब में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों टॉप टेन क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। डेली टारगेट बना के चलो कि इतना तो मेरे को करना ही है, Current Affairs तो कंप्लीट सुबह मॉर्निंग में जल्दी उठकर करना ही है। टारगेट करोगे Current Affairs में दिक्कत नहीं आएगी, बाकी सिलेबस भी कर लोगे, सरकारी नौकरी मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारे पास, कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पता लगाने वाली भारत की पहली टेस्ट किट का क्या नाम है? आपको बताना है जो भारत की फर्स्ट टेस्ट किट है उसका क्या नाम है। तो उसका नाम ओमिश्योर है। ऑप्शन हो जाएगा बी, ओमिश्योर उसका नाम है। तैयार किसने किया है? टाटा ने इसको तैयार किया है। एग्जाम में पूछा जा सकता है, टाटा ने इसको तैयार किया है। अभी वर्तमान में आपको पता है दोस्तों कोरोना वापस से बढ़ रहा है, तो घर में रहें, जितना ज़्यादा हो सके स्टडी करें, घर में रहकर स्टडी जितना ज़्यादा हो सके ध्यान दें, स्टडी पे फोकस करें। अगला है कि हाल ही में किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी को world game athlete of the year के लिए नामित किया गया है? भारत का कौन सा खिलाड़ी है, हॉकी का खिलाड़ी है, जिसे world games athlete of the year के लिए नामित किया गया है? कौन है ये? पी आर श्रीजेश हैं। ऑप्शन इसका फर्स्ट हो जाएगा पी आर श्रीजेश। ये गोलकीपर हैं, टोक्यो ओलंपिक में गोलकीपर रहे थे, भारत को कांस्य पदक दिलाने में अहम भूमिका इनकी रही थी। तो ऑप्शन फर्स्ट इसका उत्तर होगा पी आर श्रीजेश। मनप्रीत सिंह कौन है? मनप्रीत सिंह की बात करें तो भारतीय हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह हैं, आपको ध्यान रखना है, जो टोक्यो ओलंपिक में भारत की हॉकी टीम के कप्तान थे, आपको यह भी ध्यान रखना है। अगला है क्लाउडफ्लेयर रैंकिंग में दुनिया की नंबर वन वेबसाइट कौन सी है? क्लाउडफ्लेयर रैंकिंग में नंबर वन वेबसाइट किसे कहा गया है? तो टिकटॉक नंबर वन वेबसाइट बन गई है। 2021 की नंबर वन वेबसाइट टिकटॉक बनी है, ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन इसका हो जाएगा बै टिकटॉक। अगला है कि राजस्थान का पहला जिला कौन सा बन गया है जहां डोर स्टेप ट्रीटमेंट सुविधा बाइक एम्बुलेंस से शुरू की गई है? मतलब यहाँ बाइक एम्बुलेंस शुरू की गई है, राजस्थान का ये पहला जिला बन गया है। हम बात करें हैं जोधपुर की, जोधपुर राजस्थान का पहला जिला बन गया है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हम जोधपुर की बात करें तो जोधपुर को सूर्य सूर्य नगरी भी बोलते हैं, ब्लू सिटी भी बोलते हैं, थार का मरुस्थल का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, मारवाड़ की राजधानी भी कहा जाता है, आदि नामों से जाना जाता है। सूर्य नगरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है।
अगला है कि हाल ही भारत का धूम्रपान मुक्त राज्य बन गया है। हाल ही में भारत का धूम्रपान मुक्त राज्य कौन सा बन गया आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन स सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश बन गया है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी की बात करें तो ग्रीष्मकालीन शिमला है, ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला है। शीतकालीन राजधानी धर्मशाला है, शीतकालीन राजधानी धर्मशाला है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री है, ध्यान रखना है। कौन है? जयराम ठाकुर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अगला कि हाल, हाल ही में राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के महानिदेशक बने हैं, इन्हें हम कहेंगे जी अशोक कुमार। ऑप्शन हो जाएगा स, जी अशोक कुमार बन गए हैं, ऑप्शन जी सही इसका सही हो जाएगा। अगला है बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? मिलन 2022 कहाँ होगा? विशाखापट्टनम में होगा। कहाँ होगा? विशाखापट्टनम में होगा। यह द्विवार्षिक युद्धाभ्यास है, इसका आयोजन 25 फरवरी 2022 को किया जाएगा। नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। नौसेना दिवस कब मनाते हैं? 4 दिसंबर को मनाते हैं। अगला है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण 2 के तहत 31 दिसंबर 2021 तक सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त ओडीएफ प्लस गांवों की सूची में कौन सा राज्य देश में पहले स्थान पर है आपको बताना है। कौन सा है? तेलंगाना फर्स्ट स्थान पे है, प्रथम स्थान पे है तेलंगाना, इसका उत्तर हो जाएगा। स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, स्टार लगा लेना एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। हाल ही में निःशुल्क सैनिटरी पैड के लिए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 200 करोड़ रुपए का बजट जारी किया है। इस योजना का नाम क्या रखा गया है? इस योजना का इन्होंने क्या नाम रखा है? तो इसका नाम उड़ान रखा गया है। स्टार लगा लेना एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है, उड़ान इसका नाम रखा गया है। इससे संबंधित जो एक्स्ट्रा फैक्ट है वो भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इन्होंने एक करोड़ बीस लाख बेटियों को निःशुल्क सैनिटरी पैड की योजना बनाई है, जिसके तहत 10 से 45 साल तक की बहु बेटियों को निःशुल्क पैड मिल सकेंगे। राजस्थान देश का पहला राज्य है जो बालिकाओं व किशोरियों को निःशुल्क सैनिटरी पैड दे रहा है। राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है जो बालिकाओं व किशोरियों को निःशुल्क सैनिटरी पैड दे रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। एग्जाम के दृष्टिकोण से देखा जाए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न ये रहने वाला है, अच्छे से आपको ध्यान रखना है। उड़ान इस योजना का नाम रखा गया है।
अगला प्रश्न है जो हमारा अंतिम प्रश्न है, metrology for inclusive growth of India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Metrology for inclusive growth of India, इसके लेखक कौन है आपको बताना है। तो इसका उत्तर फर्स्ट सही हो जाएगा, डी के असवाल इसके लेखक हैं। डी के असवाल इसके लेखक हैं। तो ये 6 जनवरी के टॉप 10 क्वेश्चन हमने देख लिए। 5 जनवरी को जो हमने टॉप 10 क्वेश्चन देखे थे उनको मैं आपको एक बार रिपीट करवा देता हूँ, रिवीजन करवा देता हूँ, ताकि आपके पहले वाला भी अच्छे से ध्यान रहे, आप भूलो नहीं। क्योंकि दोस्तों रिवीजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर रिवीजन नहीं करोगे तो आगे का पढ़ते जाओगे और पीछे का आप भूलते जाओगे, इसलिए रिवीजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो 5 जनवरी को हमने देखा था कि हाल ही में कौन सी कंपनी 3 ट्रिलियन डॉलर बाजार मूल्य वाली कंपनी बन गई है। हमने बात की थी एप्पल कंपनी की बात की थी। एप्पल कंपनी 3 ट्रिलियन बाजार मूल्य वाली कंपनी बन गई थी। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही था। इसकी बाजार पूंजी भारत, ब्रिटेन और फ्रांस देशों की जीडीपी से भी ज़्यादा हो गई है। 1976 में शुरू हुई एप्पल ने 45 साल में यह उपलब्धि हासिल की है। एप्पल का हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है, आपको ध्यान रखना है। अगला था कि हाल ही में राजस्थान पर्यटन विभाग ने कितने ऐतिहासिक पर्यटक स्थलों पर लाइट एंड साउंड शो शुरू करने की तैयारी की है? कितने हैं? 5 है, जिसमें 2 का खर्चा राज्य सरकार वहन करेगी, 3 का खर्चा केंद्र सरकार वहन करेगी, आपको ध्यान रखना है। 2 स्थान जैसे भरतपुर व खेतड़ी में लाइट एंड जो साउंड शो लगेगा उसका खर्चा राज्य सरकार वहन करेगी, बाकी जो 3 है उसका खर्चा केंद्र सरकार वहन करेगी, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न जो हमने देखा था, हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने पुस्तक building bridges shaping the future पुस्तक का विमोचन किया, इसके लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक वैभव डांगे और सच्चिदानंद जोशी थे। वैभव डांगे और सच्चिदानंद जोशी इसके लेखक थे। ऑप्शन इसका सही सही होगा, ए व ब दोनों। फिर अगला प्रश्न था जो मैंने बताया था, स्टार लगा लेना मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है। एसबीआई ने आईएमपीएस के माध्यम से ट्रांजैक्शन की सीमा 2 लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दी है? तो 2 से बढ़ाकर इन्होंने 5 लाख रुपए कर दी है। एसबीआई ने आईएमपीएस इमीडिएट पेमेंट सर्विस के नाम माध्यम से ट्रांजैक्शन की सीमा 2 लाख रुपए से बढ़ाकर 5 लाख रुपए कर दी है। यह नियम 1 फरवरी 2022 से लागू होगा। एसबीआई की स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है। चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा इसके वर्तमान में चेयरमैन है। तो ये सारी डिटेल आपको ध्यान रखनी है। और एसबीआई के प्रथम चेयरमैन जॉन मथाई थे, आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न था कि हाल ही में भारतीय मूल की किस महिला ने अंटार्कटिका फतेह कर इतिहास रचा था? कौन थी? हरप्रीत चंडी थी। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन बी सही होगा। इन्हें पोलर प्रीत के नाम से भी ये मशहूर है, पोलर प्रीत के नाम से भी इन्हें जाना जाता है।
अगला प्रश्न था हमारा, गणतंत्र दिवस समारोह में राजपथ पर राजस्थान की किस कला की प्रदर्शनी आयोजित की जाएगी? पिछवाई कला की की जाएगी, पिछवाई कला की की जाएगी। ऑप्शन से सही होगा। अगला था, हाल ही में कल्पना चावला अंतरिक्ष विज्ञान अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किसने किया था? किसने किया था? राजनाथ सिंह ने किया था। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, राजनाथ सिंह। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में यूरोपीय संघ की परिषद की अध्यक्षता किस देश ने संभाली है? किसने संभाली है? फ्रांस ने संभाली है। ऑप्शन हो जाएगा से फ्रांस। फ्रांस की राजधानी की बात करेंगे तो पेरिस यहाँ की राजधानी होगी। यूरोपियन संघ में आता है तो यूरो यहाँ की करेंसी हो जाएगी। राष्ट्रपति की हम बात करेंगे तो इमैनुअल मैक्रो यहाँ के राष्ट्रपति हो जाएंगे, इमैनुअल मैक्रो राष्ट्रपति होंगे। अगला था कि ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं अलका मित्तल बन गई हैं। स्टार लगा लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है। इन्हें भारत के सबसे बड़े तेल एवं गैस उत्पादक ओएनजीसी का चेयरमैन व एमडी नियुक्त किया गया है। ओएनजीसी की फुल फॉर्म हो जाएगी oil and natural gas corporation. स्थापना 14 अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में श्री हरदीप सिंह पुरी पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं, आपको ध्यान रखना है। और अंतिम प्रश्न हमारा था कि हिंदी नाटक सम्राट अशोक के लिए किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है? किसे दिया गया है? दया प्रकाश सिन्हा को दिया गया है, दया प्रकाश सिन्हा को दिया गया है। अब आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में आंसर आपको करना है, जो क्वेश्चंस मैं बताऊं उसका आंसर करना है। नमिता गोखले को इंग्लिश में मिला था, अंग्रेजी में मिला था। इनकी रचना कौन सी थी, कौन क्या इन्होंने लिखा था, उस, उस बुक का आपको नाम लिखना है। मिठेश निर्मोही को आपको पता है राजस्थानी भाषा में मिला है, तो इनकी कौन सी कविता है उसको आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि इन्होंने इसके लिए इनको अवार्ड मिला है, पुरस्कार मिला है, केंद्रीय साहित्य पुरस्कार इसलिए इनको मिला है। हिंदी में मैंने आपको बता दिया, इंग्लिश में और राजस्थानी में आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। उससे ये भी पता लगता रहेगा आपकी तैयारी कैसी है, पिछले वाला आप कैसे याद करते हो, तो कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करना है। इस वीडियो को आपको जितना हो सके शेयर जरूर करना है, वीडियो लाइक करना है। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना, बेल आइकन को भी प्रेस करना, ताकि आपको कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ हो, लेटेस्ट अपडेट हो, आपको तुरंत मिल जाए। पीडीएफ आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। धन्यवाद।